Hi folks, this is Jennifer here और आजकल हमारा देश लॉक्डाउन सिचुएशन में है और हम लोग सब लोग कॉरिंटाइन में हैं तो आदे लोगं को तो ये लगता हुआ कि क्या जरुवत है इस लॉक्डाउन की और क्या जरुवत है हम सब को कॉरिंटीन होने तो एक लड़का होता है जो कि किसी और कंट्री से आया हुआ होता है उसकी स्क्रीनिंग होती है एरपोर्ट पे और उसको डॉक्टर्स कहते कि आप 14 देश गर पे रहें किसी से मिलिये अमद और ना अपनी फैमिली से और ना बहार जाईए तो definitely वो घर पे जाता है वो जैसे medical guidelines को follow करता है वो ना किसी से मिलता है तो उसकी ममी बोलती है क्यों बेटा आप इतने दूर से आयो आप उनसे मिल भी नहीं रहे हो ना खाना खा रहे हो मतलब you know you are not eating my handmade food or something लेकिन लड़का गुसा होता है कहता है कि नहीं 14-15 days जो government ने उनको time दिया हुआ वो उसको follow करेंगे और फिर देखेंगी क्या होता है और after 3-4 days उनको symptoms आते है थोड़ा बुखार वगरा तो वो medical help को phone करता है and उनको phone करके उनको पताता है कि उनको ये symptoms है तो वो हाँ admit हो जाता है और फिर उसकी जो immunity system इतनी strong हो जाते कि वो थोड़े दिन के बाद perfectly alright होके घर आता है फिर उसकी ममी उसको hug करती कहती thank you बेटा तुमारे वज़े से you know हम लोग बज गए और हमें ये virus नहीं हुआ कि क्योंकि ममी की age 60 थी और हो सकता था वो उनको फैले और क्या शायदो बचे ना बचे you never know you know so everybody was so happy कि he just followed the medical guideline इसके opposite में एक जो shopkeeper होता है वो gold dweller होता है वो Italy से आया हुआ होता है ये किसी और country से आया हुआ होता है और फिर उसके बाद उसको थोड़ा बुखार और खासी होती है पर वो जादा उसको ignore कर देता है जादा ना वो medical help को phone करता है ना किसी को बताता है और वो अपनी shop open करता है और वहाँ जितने customers आते है 300, 400 वो सबको infect करता है प्लस अपने घर पे जाए ता अपनी wife को अपने बच्चे, families, relative सबको infect कर देता है जब कि उसको बताया जा रहा है कि आपको ऐसे कोई symptoms है तो आप प्लीज, you know, medical help line लीजिए उनको call कीजिए बट he just ignores जब उसकी तब्वेद बहुत जादा खराब हो जाती है तब उसको hospital लेके जाए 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 था उसको पता चलता है he is positive to coronavirus और जब उसको positive होता है तो उसको काफी देर हो चुकी होती है उसको बचाया नहीं जा सकता क्योंकि वो और उनके लंग्स चोप अप हो चुकी होते है और उनकी family को भी ये virus फैल चुकी होता जितने customers उनके office में आए हुए है ये शॉप में है वो सबको positive आ जाता है तो इसलिए हमें lockdown की जरुत है क्योंकि अगर ये देश lockdown होता तो definitely उसकी shop बंद होती और कोई इसकी shop में नहीं जाता और इतनी सारे लोगों को ये virus नहीं फैलता क्योंकि ना ही वो shop open होता ना customers आते हैं इसलिए हमें ये virus फैलने के रोकने के लिए ये lockdown किया हुआ हर चीज़ बंद की हुए ताकि जितने लोग है सिर्फ उनको ही infection हुआ हुआ है तो उसकी treatment हो एक limited time पे उतने ही लोगों को हम ठीक कर सके और वापस society में आने लाइक कर सके और जिनको नहीं हुआ है वो उस चीज़ से बचे रहे है I hope दोस्तों आपको पता चल गया होगा what is the difference between lockdown देश का होना और ना होना ये हमारी सुरक्षा के लिए है तो please अब medical guideline और government guideline को follow कीचिए और ये हमारी सुरक्षा के लिए हमारी government ने इस सारे rules बनाए हुए है तो please आप इनकी मदद कीचिए Thank you